पैर भी पकड़े माफ़ी भी मांगी मेरे पे गलती और मेरे बच्चे ने संभाल लेनी बोली मैं को नहीं रहती तेरे।
हम्म।
मैं तो इससे करूँगी।
क्या?
मेरे छोटे छोटे बच्चे न संभाल ले मैं हार्ट पेशेंट हूँ मेरा कदे भी किम्मे हो सके। इन संभाल ले मेरा घर उजड़ रहा कदी।
कोई नहीं विनोद थोड़ी ना हिम्मत रखो देख लो। नमस्कार मैं हूं अजय भारद्वाज और आप इस समय ground media देख रहे हैं। जींद जिले का जो गांव बम्बेवा इस वक्त हमारी टीम यहां पर मौजूद है और लगातार मीडिया और सोशल मीडिया के अंदर कई मामले सामने आ रहे हैं। यहाँ पर भी एक ऐसा मामला है कि दो बच्चों को छोड़ करके इसकी माँ अपने भतीजे के साथ भाग जाती है। देख सकते हैं ये दो बच्चे हैं और एक बच्चे के तो जो टांग है वो भी टूट गई है। यहाँ पर ये ground media चैनल के माध्यम से देख सकते हैं आखिरकार इस समाज के अंदर क्या हो रहा है। कहीं पांच बच्चों की माँ छोड़ करके भाग जाती है, कहीं दो बच्चों की माँ छोड़ करके भाग जाती है, कहीं लव मैरिज के मामले हैं तो कहीं अरेंज मैरिज के मामले हैं। क्या कुछ बातचीत है, कितना टाइम हो गया है घर से चली गई है और क्या कुछ कारण रहा है, ये सारी बात हम जानेंगे। राम राम विनोद भाई।
राम राम जी बस।
अच्छा विनोद, क्या कुछ बात रही और कितना टाइम हो गया आपकी जो पत्नी है उसको कितना टाइम हो गया घर से जाए?
दो महीने हो गए जी आज।
अच्छा दो महीने हो गए।
हम्म।
तो क्या कुछ बात रही?
कुछ बात नहीं जी बस वो आ जा यही बात है अपना घर बसा ले।
हम्म।
यही चाह हम तो बस। मेरे छोटे छोटे बच्चे न संभाल ले मैं हार्ट पेशेंट हूँ मेरा कदे भी किम्मे हो सके। इन संभाल ले मेरा घर उजड़ रहा कदी।
कोई नहीं विनोद थोड़ी ना हिम्मत रखो देख लो भाई क्योंकि जिसका लग गया वही जाग गया। रो रो कर न बुरा हाल है भाई का। और विनोद ने देखो एक तो हार्ट का पेशेंट है यो, ऊपर से देखो काम भी करा है फिर भी मान ली ड्यूटी वगैरह भी कराया करता, प्राइवेट जॉब कराया करता, उसके बावजूद भी अब ऐसी हालात होगी भाई की एक तो बच्चे की टांग टूट गई, ऊपर से खुद मरीज है और जो इसकी पत्नी है वो इसको छोड़ करके चली गई। तो वो आपने पहले भी अंदेशा था, वो सुनने में आओ भतीजे के साथ ही गई है, गली में ही सामने ही मकान है, तो पहले भी ऐसा एहसास हुआ था आपने कि वो बातचीत करती हो कभी?
उसकी बेबे ने बताया अमित की बेबे ने मेरी पूजा ने चाचा या मेरा भाई तो बात कराए फिर मैंने समझाई मैं एक दो थप्पड़ भी मार दिया मैं तने बेइज्जती करा दी।
हम्म।
फिर मैं उसके पास गया अमित के जो घर गया मैं तो मैंने पूछा क्या बात है तो उसने अमित ने अपनी बेबे को मारी कि क्यों बताया तने।
हम्म।
फिर मैंने अमित को कुछ नहीं कहा।
हम्म।
फिर अगले दिन वह बोली पूजा कि मेरी वाइफ का फ़ोन आया मेरे पास अरे अभी भी नु का है पूजा के तू बात करे है।
हम्म।
फिर मैं कहा मैं ऐसी कोई बात नहीं है बेबे, ठीक है बेइज्जती ना करो।
हम्म। हम्म।
फिर वो इतनी कह घर घर छोड़ के चले जाए। जब भी घर छोड़ के चले जाओ अमित भी भाग जाए फिर पाँच सात दिन में उल्टे आ जाए।
हम्म। हम्म।
आपकी वाइफ जब पहले जब भी पाँच सात दिन पहले चली गई थी?
ना कितने नहीं हाँ अमित अमित और उसका परिवार चला गया था।
अमित अमित चला गया था घर छोड़ के उस टाइम पे। अच्छा मतलब आपने मतलब होगी थी मतलब आपके परिवार ने भी और उसके परिवार ने ये पता चल गया था कि भाई एक दूसरे से बात करते हैं।
हाँ। हाँ लगभग सारा परिवार ने पता चल गया था लगभग।
हम्म।
किसी को मालूम था किसी को नहीं था।
हम्म।
ठीक अभी भी मैं चाहूँ सारी गलती माफ़ करो मेरी मेरे पे गलती हो रही है वो माफ़ करे मैं अपनी गलती मानूँ वो आ जाए बस।
हम्म।
मेरे बच्चा ने संभाल ले इसका पैर टूट गया।
कोई नहीं विनोद देख तो भाई देखो हिम्मत रखो और भाई कैमरामैन ने कहूँगा एक बार दिखा दे एक बार। दो छोटे बच्चे की जो टांग है वो टूट गई ये टांग कैसे टूटी है विनोद भाई?
ये पड़ोस में छत से पड़ गया जी तो इसकी टांग टूट गई।
हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं इसने मेडिकल में दिखा के ले आया हूँ जींद।
चलो। अच्छा विनोद जो तुम्हारी शादी है वो शादी को कितने साल हो गए हैं तुम्हारी शादी को?
लगभग नौ वर्ष हो गए जी।
नौ साल हो गए।
हम्म।
अच्छा घर वालों ने रजामंदी से करवाई थी या फिर लव मैरिज की थी तुम लोगों ने?
रजामंदी से देख देखा भाली हुई थी और बारात गई थी।
हम्म।
और
देख लो भाई कई जगह यानी कि आप ये कहते हो कि जो ये मामले हैं ज़्यादातर है कि वो लव मैरिज में आते हैं लेकिन मैंने पहले भी बताया था आपको कि जिस लड़की की जो मानसिकता और जो उसका दृष्टिकोण यदि चेंज हो जाता है तो चाहे वो अरेंज मैरिज में शादी कर रही हो या फिर लव मैरिज में कर रही हो यानी कि जिसने इस प्रकार में इसका जो गलत कदम उठाना है वो उठाती है। पहले भी हम कई बार निवेदन करते आए हैं कि या तो आप बच्चे ही पैदा मत कीजिएगा, यदि आपका पहले ही मन नहीं लगता है तो आप शादी ही क्यों कर रही है? शादी कर ली, नौ साल आपकी शादी को हो गए हैं, दो दो बच्चे भी हो गए हैं, और दो दो बच्चे होने के बावजूद भी आप अपने ही यानी कि अपने ही परिवार में भतीजे के साथ भाग करके उसके साथ रिलेशन में रह रहे हैं। तो पुलिस प्रशासन में आपने कंप्लेंट दर्ज करवाई थी?
करवाई थी जी।
जी।
लुधियाना चौकी में दी थी दरखास्त।
हम्म। तो क्या बोले पुलिस वाले और फिर वो बुलाई वो?
तो आ गए वो आ, पुलिस वाले बोल रहे थे यार आप पे आइए अपने बयान दे रही है अगर मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती।
हम्म।
तो उसने बयान दे दिया फिर आगे को कार्रवाई मैंने एसपी का लगाई थी दरखास्त।
हम्म।
जब ये जब उसमें चौकी में लाई थी।
हम्म। क्या लिखवा कंप्लेंट में क्या लिखवा था विनोद आपने?
कंप्लेंट में तो अपहरण की लिखवाई थी एसपी के।
हम्म।
तो इन्हें तो अपनी आप लिखी थी।
हम्म।
मैं जो बता रहा इनने को कार्रवाई नहीं करी थी उस पर तो इन अपना आप दरखास्त लिखी चौकी वाले ने।
हम्म। हम्म।
उसमें कोई वो नहीं है।
अच्छा सामने आमने सामने आई थी क्या नाम आपकी पत्नी का?
सोनिया जी
सोनिया तो वो आमने सामने आई थी?
आई थी।
तो बोली कुछ आपसे बातचीत हुई?
हाँ मैंने पैर भी पकड़े माफ़ी भी मांगी मेरे पे गलती है मेरे बच्चे ने संभाल लेनी वही मैं को नहीं रहती तेरे।
हम्म।
मैं तो इससे करूँगी।
क्या आप कह रहे हैं कोई गिला शिकवा हो कोई लड़ाई झगड़ा हो आपकी पत्नी के साथ में कि आपके साथ उसका मन नहीं लगा है कोई कभी कोई लड़ाई झगड़ा किसी बात को लेकर के तू तू मैं मैं कोई?
ना कोई झगड़ा नहीं होया करता जी हमारा प्यार प्रेम बहुत है हमारा रहेगा।
हम्म। आज भी प्यार करते हैं।
घना करूँ मैं उससे उसके बिना रह नहीं सकता मैं।
देख लो भाई मतलब भाई के साथ में के बीत रही है दो मासूम बेटे हैं कित कितनी उम्र है बे, बेटों की?
ये पाँचवीं साल में लाग रहे जी यो सात साल का हो गया जी।
देख लो भाई सात साल का एक बेटा है और पाँच साल का लगभग एक बेटा हो जाएगा। और विनोद को आज भी विश्वास है क्योंकि देखो नौ साल जब एक साथ रहे हैं और शादी के इस पवित्र बंधन में बंधे हैं और एक दूसरे के साथ सुख दुख में जीने का कसम और वायदा खा था और उस टाइम पर अग्नि में यानी कि हवन कुंड में सामग्री डालते हुए ये कहा था कि भाई गरीबी और अमीरी चाहे कुछ भी हो, दुख सुख कुछ भी हो, हम एक दूसरे का साथ निभाएंगे। भाई शादी का मतलब यही होता है कि दुख सुख में एक दूसरे का साथ देना। ये नहीं होता कि भाई आप किसी का साथ किसी भी वक्त छोड़ दे, ये कोई शादी नहीं होती। शादी का मतलब होता है भाई पति पत्नी, यदि पत्नी बीमार हो जाए तो पति ने साथ देना होता है। भाई यह नहीं होता कि पत्नी बीमार होगी तो उसको छोड़ दे, दूसरी शादी कर ले। और यदि पति गरीब हो जाए तो पत्नी का फर्ज बनता है कि अपने पति के साथ में उस गरीबी व्यवस्था में भी उसका साथ निभाए। तो भाई जो सामने वाला जो लड़का है, जो आपके घर के सामने ही जो भतीजा है जो उसको लेकर के भागा है, वो क्या कुछ काम करता है?
वो जी जॉब कर रहा है एलटी की लैब लैब में जींद सिविल मेडिकल में है जी।
हम्म। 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 हम्म।
उन पाँच छः महीने हुए लग गए ना।
तो उस लड़के से बातचीत करके देखी किसी गांव वालों ने, आपके परिवार वालों ने, आपने कोई कहा उसको भाई ये तो मान नहीं रही, आप मान जाओ?
गए थे जी सरपंच साहब गए थे भेजे थे मैंने जो हमारे मुखिया हैं वो जो पूर्व सरपंच है वो मौजूदा सरपंच है तीनों गए थे।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी।
वो मना कर दिया उसने कि मैं रखूँगा इसको।
अच्छा।
हाँ।
तो उसके माँ बाप है जो क्या के लड़के का क्या नाम है?
अमित है जी।
अमित, तो उसके माँ बाप क्या कह रहे हैं?
उसके माँ बाप बातें नहीं करते जी घर छोड़ के भाग रहे उनका हमारा प्रेशर डालेंगे।
हम्म।
तो मेरी दरखास्त ला के चले गए जी मैं मेरा बी पी हाई हो गया मेरी उल्टी सुल्टी लग गई सोधी भी नहीं थी। अरे मेरी दरखास्त दे गया ये प्रेशर डाला मेरे पे। बाबू नंबरदार है गाँव का।
हम्म।
और वो फ़ोन नहीं उठा रहा जी ना मेरा बसाना चाहता वो।
क्या नाम उसके पिताजी का?
रतन नंबरदार जी।
रतन नंबरदार। तो देख लो भाई सबसे बड़ी बात तो यह है, मतलब पत्नी भी इसकी चली गई घर से और घर उजड़ने की नौबत यानी कि इसका नाम के दो इसकी पत्नी, क्योंकि जब घर छोड़ के चली गई, इन बच्चा की माँ जब चली गई है तो एक किस्म से दो महीने हो गए इनका नाम के तो मरे रही है। लेकिन फिर भी विनोद एक बात कहने लग रहा है बार बार कि भाई मैं उससे आज भी प्यार करता हूँ और वो भी मेरे से प्यार करती है, लेकिन ये कैसा प्यार कि भाई दो बच्चों को छोड़ करके उस माँ ने अपनी ममता को ठुकरा दिया। उस माँ ने इतनी भी शर्म नहीं आई कि भाई इन बच्चों का आगे आने वाला जो भविष्य है वो क्या होगा, और अपने ही परिवार में भतीजे के साथ वो चली जाती है। रिलेशनशिप यानी कि सरकार ने जो नया कानून जो बनाया है, पहले क्या था कि तलाक लिए बगैर कोई भी लड़की या पत्नी किसी दूसरे मर्द के साथ नहीं रह सकती थी, लेकिन अब जो ये LiveInRelationship वाला जो ये मामला जो सामने आया, जो कानून जो बनाया गया है, ये सर्टिफिकेट लेकर के कोई भी महिला, कोई भी पत्नी कोर्ट में और थाने में खड़ी होकर के, चौकी में खड़ी होकर के ये बात कह देती है, मेरे हाथ में सर्टिफिकेट है और मैं इसी के साथ रहना चाहती हूँ, यानी कि बगैर तलाक के भी कोई भी पत्नी किसी के साथ में रह जाती है। अब आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस कानून का फ़ायदा है या फिर इस कानून का कितना नुकसान है, क्योंकि हमारे सामने ही ये लगभग तीन से चार महीने के अंदर दस से पंद्रह ऐसी घटनाएं ground media के माध्यम से भी आपके सामने आ चुकी है जिसे पत्नियां अपने पति को छोड़ देती है। आज भी कोई कमी वगैरह आप कहते हैं भाई इसमें सोनिया नाम है, सोनिया में कोई कमी नहीं है, आप अभी भी आप मानते हैं कोई उसमें कमी नहीं है?
कोई कमी नहीं है जी उसमें, गलती हो रही है उससे कोई बात नहीं, मैं माफ़ करूँ उसने।
हम्म, तो कारण क्या मानते हैं, क्या कारण मानते हैं सोनिया आपके साथ नहीं रही, वो उसके साथ भाग गई? वो
कोई कारण नहीं, मजबूरी की मैं बुद्धि फर्की होगी उसकी, कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ, गलतियाँ हो जाती हैं हर एक इंसान, मेरे पे भी हो जा, आप पे भी हो जा, केयर किस पे हो जा गलती।
हम्म। हम्म, हम्म।
मैं चाहूँ वो आ जाए भी और मेरे बच्चा ने संभाल ले, मेरा तो कोई भरो-, भरोसा नहीं है जीने का मरने का।
देखो भाई मेन बात क्या है विनोद, देखो एक तो हार्ट का पेशेंट है और खुद यह बात करने लग रहा है भाई, देखो इसके इन्हें नहीं बेरा इसके हम्म, देख लो भाई को दिखा दे भाई, ये इतनी दवाई खा कर ना ये विनोद है, ये अपना जिंदगी का के दिन काटने लग रहा है, ये इतनी दवाई काट कर खा कर ना अपनी जिंदगी के दिन काटने लग रहा है।
देखो कितनी दवाई खा ला रहा हूँ जी मैं।
ये, ये एक बार फोटो दिखा दे भाई, भैया यह है क्या फोटो सोनिया का? ये दिखा दे भाई एक बार,
ये देखो जी सारे।
ये देख लो भाई, खुशहाल परिवार है और लेकिन बावजूद उसके ये नहीं समझ में आ रहा कि भाई मानसिकता कहाँ से कहाँ चली गई है। ये डॉक्यूमेंट है भाई के कागज, कागज हैं, ये देख लो भाई, मतलब है। लेकिन उसका जो नैतिक फर्ज ये बना है कि भाई भले ही चल ठीक है भाई, देखो विनोद तो बीमार है, लेकिन उसने अपने बच्चे, दो बच्चे हैं जो, इनको छोड़ करके नहीं जाना था। इनका जो पालन पोषण की जो जिम्मेदारी है एक माता और पिता दोनों की होती है। जी विनोद भाई।
आ जाओ जी बस वहाँ, और कुछ नहीं चाहता मैं,
हम्म, हम्म। हम्म।
मेरा घर बसा ले, मेरे बालका ने संभाल ले बस,
हम्म, हम्म।
मेरा तो भरोसा ही नहीं जी कोट पर के हो जाए।
चलो विनोद भाई, एक तो हिम्मत रखनी है आपने, देखो, क्योंकि दुख सुख है सब कुछ जीवन में लगा हुआ होता है और हम भी प्रयास करेंगे अपने लेवल पर भी कि वो वापस आ जाए। और भाई ground media के माध्यम से आप सभी से भी निवेदन है कि जो भी वीडियो को देख रहा है, आप भी यदि पहचानते हैं सोनिया को तो आप भी प्रयास अपने लेवल के ऊपर है ज़रूर करना है, ताकि इस प्रकार की जो आपराधिक घटनाएं होती हैं भैया, नहीं ये मत सोचिएगा कि कोई लड़की या कोई पत्नी अपने पति को छोड़ करके या फिर अपने बच्चों को छोड़ करके यदि वो घर से चली जाती है तो सुख शांति उसको मिलेगी। मैं कहता हूँ हमेशा, बड़े बूढ़े भी कहते हैं, हमारी जो भारतीय संस्कृति भी हमेशा यही बात कहती है कि जो अपने परिवार का नहीं हुआ वो कभी किसी का नहीं होगा, जो अपने पति की नहीं हुई तो वो फिर किसी और की भी नहीं होगी। उस उम्मीद से भी निवेदन है मेरा कि भाई आपने खुद सोचना चाहिए, जब आप सरकारी हॉस्पिटल में जब कार्य करते हैं, आप नौकरी लगे हुए हैं सरकारी, तो आपको आपकी जो शादी है किसी और अच्छी लड़की के साथ भी हो जाएगी, लेकिन इन बच्चों को, इसकी इनकी जो माँ है, इन बच्चों का जो बचपना है, इनकी जो माँ की ममता है, जो लाड प्यार है इन बच्चों का, जो वो आपने वो छीन लिया। आप ये देखिए कितनी व्यक्तियों की जो बददुआएं हैं वो आपको लगेगी, क्योंकि आप ये मत मानिएगा कि भाई आपने इसकी पत्नी आप ले गए बहला फुसला करके, ये क्या मानते हैं आप, बहला फुसला करके ले गए आप वो?
के पता जी, बहला फुसला ये कुकर के हो रजामंदी हो नहीं, मैं कोई पता नहीं जी।
हम्म, हम्म।
ठीक।
चलो लास्ट में विनोद क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि वीडियो है वो आपकी पत्नी जरूर देखेगी, तो क्या अपील करेंगे आप उनसे ground media के माध्यम से एक बार?
मैं तो यह अपील करूँगा मेरे बच्चा ने संभाल लिया आज बस हुआ,
हम्म।
और कुछ नहीं चाहता मैं, आज बस सारी गलती माफ है उसकी, मेरा पर मैं भी माफी मांगू उससे।
हम्म, हम्म। की गलती हो रही है आप तो आपने दो तीन बार कह ली।
जो भी हो खुंदक में के रखी गलती हो जाए बेरा लग गया उसने समझ लियो कि मैं ठीक।
हम्म, हम्म। कुछ बात तो नहीं जो, जो बात आप छिपा रहे हो अखबार में पता चले उसका।
ना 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 कोई बात नहीं, ना, कोई बड़ी गलती नहीं है।
कोई बड़ी गलती नहीं हुई है हम्म। तो विश्वास है सोनिया आएगी वापस?
हाँ विश्वास है मैंने उस पर, बहुत कहना चाहूँ मैं।
हम्म, हम्म। चलो चलो भाई, वीडियो फिलहाल देख ली है और कमेंट बॉक्स में आपने भी अपनी राय रखनी है किस पूरे मुद्दे को लेकर के, इस समस्या को लेकर के आप क्या कुछ कहना चाहते हैं। आज हमारे समाज का जो स्तर है वो कहाँ से कहाँ आ गया। हमारी जो नैतिकता, जो भावना थी लोगों की एक दूसरे से, जो मानवता भावना थी एक दूसरे के घर बसवाने में हम खुश हुआ करते। हरियाणवी जो संस्कृति हमारी, बड़े बूढ़े हमेशा क्या कहा करते भाई, दुख सुख में एक दूसरे के साथ आना, अड़ोसी पड़ोसी काम आया करते। लेकिन आज के टाइम पर ज़्यादातर जो बड़े बड़े जो कांड होते हैं वो अड़ोस पड़ोस में ही होने लग रही है। खुद ये परिवार में जब चाची अपने भतीजे के साथ भाग जाती है और कहती है कि मैं नहीं रहूंगी, ऊपर से विनोद का रो रो करके बुरा हाल है, पूरा परिवार है जो वो दुखी है, परेशान है इसी बात से, क्योंकि अब ये, ये भाई दिहाड़ी मजदूरी करे या फिर इन बच्चों की संभाल करे या फिर खुद ये मरीज है या अपना, अपनी जो देखभाल है, अपनी जो संभाल है या वह करे। भाई कमेंट बॉक्स में अपनी राय रखिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ground media के लिए अपने कैमरामैन गिंजा के साथ मैं अजय भारद्वाज।
राष्ट्र निर्माण की जानकारी के लिए groundmedia चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें।